सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशिल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन एमेच्वन प्राइम के ब्यूरो हेट चंदुशेखर धरनी ने पंचकुला की CMO डॉक्टर जगजीत कौर से खास बाच्चीत की जोरान CMO ने बताया कि जिले में कुल पाँच मामले पॉजिटिव आए हैं जिनमें से दो की रिपोर्ट नेगिटिव हैं और अब तक 243 लोगों की सैंपल लिए गए हैं पंचकुला की सिवल सरजन डॉक्टर जचीत कौर हमारे साथ मौजूद है इसे बाच्चीत करेंगे मैं इस वकित कितने पेशेंट करोना से पीडि पंचकुला जिले में हैं और कितने संदिक्द हैं हमारे पास पांच पॉजिटिव पेशेंट्स जो आइसोलेशन वार्ड में दाखिल हुए थे अभी तक टोटल उसमें से जो तो पुरानी दो हमारे पॉजिटिव पेशेंट्स थे उनकी रिपीट सैंपल में नेगिटिव आ गया है पर प्रोटोकल के हिसाब से उनके हम दो से एक सेंपल और होगा तो दो नेगिटिव आने के बाद उनको निस्चार्ज कर दिया जाएगा नए जो मरीज आए हैं पॉजिटिव वो तीन मरीज हमारे पास आज के दिन में दाखिल है तोटल पंच कुला में अभी तक करोना के दुरान कितने सेंपल लिए गए हैं कितन नुत चुरू से उसमें से 221 हमारे झारे नेगिटिव हैं पांच पाजिटिव हैं जैसे मैंने बताया है तो यहां कॉरिंटिन कितने किये गए हैं पूरे प्श पन्च कुला जेले के अंदर हमारा जो कॉरंटिन सेंटर में लगभी आठ्सो से उपर इस समय उसमें हम इस त स्टाफ नर्सित हैं, सरकार ने बीचे कहा था कि उन्हें रेड विशप में, पी डेवलूडी, रेस्ट हाउस या और जगह रुकने के लिए, क्या वो वस्ता लगू हो चुकी है, अगर हो चुकी है तो उसका वर्गी करन कैसे किया गया, डॉक्टर कहा रुक रहे हैं, जो माताबंसा देवी मंदिर में हैं. जान करी हैं, मैडम ने दी हैं. कैमरामेंट जितिंदर हस के साथ, चंदर शेकर धरनी, MH1 News, पंचकुला.